गुड इवनिंग फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की क्लास सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास हम कह सकते हैं, क्योंकि आज की क्लास में हम computer network से रिलेटेड क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। मींस आपके सिलेबस में जो नेटवर्किंग से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चंस हम इस क्लास में डिस्कस करेंगे। इससे बाहर शायद ही कोई क्वेश्चन बाहर आए। अगर नेटवर्किंग का क्वेश्चन आता है तो आपको इस क्लास में ज़रूर मिल जाएगा। तो आज हम 50 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि सिर्फ नेटवर्किंग से रिलेटेड हैं। अगर आपका एग्जाम दिसंबर में होने वाला है तो प्लीज़ आप सभी प्रीवियस क्लासेस के वीडियोस देखते रहिए। और इस क्लास के लास्ट में हम कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस के प्लेलिस्ट भी हम अपने चैट सेक्शन में सेंड करेंगे, तो आप उनको इस क्लास के जस्ट बाद जरूर फॉलो कीजिएगा। चलिए क्लास की शुरुआत करते हैं। और आप में से जो बच्चे ओ लेवल की तैयारी करना चाहते हैं या फिर आप ट्रिपल सी की तैयारी करना चाहते हैं तो GyanXp मोबाइल ऐप के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। यहाँ से आपको पेड बैचेस मिल जाएंगे जिसमें आप घर बैठे पूरी कंप्लीट तैयारी बहुत ही कम समय में कर सकते हैं, बहुत ही आसान भाषा में। तो अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप GyanXp मोबाइल ऐप के माध्यम से जुड़िए। प्लस इसमें हमने बहुत सारे पेड कोर्सेज के फ्री मॉक टेस्ट प्रोवाइड कर दिए हैं कुछ टाइम के लिए, जो कि ट्रिपल सी एग्जाम्स से रिलेटेड हैं। तो आप में से जो बच्चे ट्रिपल सी के पेड बैच के जो फ्री टेस्ट हैं उसको देना चाहते हैं या ट्रिपल सी मेगा टेस्ट देना चाहते हैं तो वो भी आप GyanXp मोबाइल ऐप पे दे सकते हो। Very good evening to all of you, welcome you all. तैयार हो जाइए आज की क्लास के लिए जो कि सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास है। सबसे पहला क्वेश्चन आ चुका है स्क्रीन पे। प्रोग्राम और स्टोरेज स्पेस साझा करने के लिए कई कंप्यूटर एक दूसरे से जुड़े होते हैं, यह किसका उदाहरण है? जल्दी से बताइए। प्रोग्राम और स्टोरेज स्पेस साझा करने के लिए कई कंप्यूटर एक दूसरे से जुड़े होते हैं, यह किसका उदाहरण है? इंटीग्रेटेड सिस्टम का, इंटरकनेक्टेड सिस्टम का, या फिर नेटवर्क का, या फिर इनमें से कोई नहीं। Very good evening, welcome you all. तो ये किसका उदाहरण हो जाएगा? नेटवर्क का उदाहरण हो जाएगा। नेटवर्क क्या होता है? नेटवर्क के माध्यम से हम अपने रिसोर्सेस को या पेरिफेरल्स को या फिर अपने स्पेस को, स्टोरेज स्पेस को क्या कर सकते हैं? शेयर कर सकते हैं एक दूसरे के साथ में। अपने सिस्टम्स के प्रोग्राम्स को भी हम ओवर द नेटवर्क शेयर कर सकते हैं। तो option C network is the right answer. Very good. Next question देखिए, टोटल 50 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, कम से कम आपके 40 प्लस क्वेश्चन करेक्ट होने चाहिए जिनका भी एग्जाम दिसंबर में है। मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर डिवाइस कौन सा है? कौन सा ऐसा डिवाइस है जिसको मॉड्यूलेटर एंड डीमॉड्यूलेटर कहा जाता है? Ethernet card, NIC card, modem या फिर लैन कार्ड। अब देखिए एनआईसी कार्ड, ईथरनेट कार्ड और लैन कार्ड ये तीनों एक ही नाम है। एनआईसी कार्ड को हम ईथरनेट कार्ड के नाम से भी जानते हैं और एनआईसी कार्ड को हम लैन कार्ड के भी नाम से जानते हैं। या आप ऐसे कह सकते हो लैन कार्ड को एनआईसी कार्ड भी कहते हैं और लैन कार्ड को ईथरनेट कार्ड भी कहते हैं।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी मॉडम। मॉडम क्या होता है? एक मॉड्यूलेटर एंड डीमॉड्यूलेटर डिवाइस है। अब ये मॉड्यूलेटर एंड डीमॉड्यूलेटर का मतलब क्या होता है? मॉडम क्या करता है? एनालॉग सिग्नल को डिजिटल में चेंज कर देता है, क्योंकि हमारा कंप्यूटर क्या करता है, ये सिर्फ डिजिटल सिग्नल को समझ सकता है। तो यहाँ पे मॉडम जो लगा रहता है वो हमारे सिस्टम में आने वाले डेटा को डिजिटल में चेंज करता है और हमारे सिस्टम से जाने वाले डेटा को एनालॉग में चेंज करता है। यहाँ पे क्या है? मॉडम। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, मॉड्यूलेटर एंड डीमॉड्यूलेटर। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण दो प्रणालियों को जोड़ने के लिए उपयोग किया जाता है? निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण दो प्रणालियों को जोड़ने के लिए उपयोग किया जाता है, खासकर तब जब सिस्टम विभिन्न प्रोटोकॉल का उपयोग करते हैं। मीन्स यहाँ पे दो लाइन्स को आपस में जोड़ करने, जोड़ने की बात की जा रही है। जैसे एक लाइन ये है, दूसरा एक लाइन यहाँ पर है, ये दो अलग-अलग बिल्डिंग आप मान लीजिए, इनको आपस में जोड़ना है ताकि इन दोनों के बीच में कम्युनिकेशन स्टैब्लिश किया जा सके। तो यहाँ पे हम दो अलग-अलग तरह के डिवाइसेस का इस्तेमाल कर सकते हैं। कौन सा डिवाइस यूज कर सकते हैं? यहाँ पे एक तो गेटवे यूज किया जा सकता है और दूसरा या तो ब्रिज का इस्तेमाल कर सकते हैं। कब हमें गेटवे यूज करना है, कब ब्रिज यूज करना है, ये आपको पता होना चाहिए। अगर ये दोनों लाइन सिमिलर प्रोटोकॉल पे हैं तो हम क्या यूज करेंगे? ब्रिज का इस्तेमाल करेंगे। बट यहाँ पे क्या लिखा गया है? खासकर तब जब सिस्टम विभिन्न प्रोटोकॉल का उपयोग करते हैं। मीन्स ये डिफरेंट प्रोटोकॉल का, यहाँ पे विभिन्न की जगह वैसे भिन्न होना चाहिए था, भिन्न प्रोटोकॉल का इस्तेमाल करते हैं, मीन्स डिफरेंट प्रोटोकॉल का इस्तेमाल करते हैं, तब हम क्या यूज करते हैं? Gateway. Means option B correct answer है। आप में से बहुत से बच्चे बता रहे थे ऑप्शन सी, तो अब आई होप समझ में आ चुका होगा कब हम गेटवे यूज करेंगे और कब ब्रिज यूज करेंगे। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास है, क्लास का एक भी क्वेश्चन आपको स्किप नहीं करना है, पूरी क्लास लास्ट तक देखिएगा। टोटल 50 क्वेश्चंस मिलेंगे जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन सा संचार मोड दो तरफा यातायात का समर्थन करता है लेकिन एक समय में केवल एक दिशा में? ये क्वेश्चन किस टॉपिक से रिलेटेड है? ये कम्युनिकेशन मोड से रिलेटेड है। कम्युनिकेशन मोड कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन सा? एक होता है सिंप्लेक्स, एक होता है हाफ डुप्लेक्स, एक होता है फुल डुप्लेक्स। सिंप्लेक्स में सिर्फ एक डायरेक्शन में डेटा भेजा जा सकता है, जैसे कि आपका रेडियो या टीवी सिग्नल रिसीव करता है बट भेजता नहीं है, तो ये किसका एग्जाम्पल हो जाएगा? सिंप्लेक्स का। आपका कीबोर्ड या मॉनिटर किसके एग्जाम्पल हैं? सिंप्लेक्स के एग्जाम्पल हैं। कीबोर्ड सिग्नल भेजता है, मॉनिटर सिग्नल रिसीव करता है, तो सिंप्लेक्स हो गया।
दूसरा यहाँ पे अगर हम बात करें हाफ डुप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स में क्या होता है, इसमें दोनों तरफ डेटा भेज सकते हैं बट एट अ टाइम एक डायरेक्शन में, एक समय पे एक डायरेक्शन में डेटा भेजा जा सकता है। इसका एग्जाम्पल क्या होता है, वॉकी टॉकी, जिसमें आपने बात करते हुए सुना होगा। इसमें एक कॉमन वर्ड यूज करते हैं ओवर एंड आउट। तो आपने कभी सोचा क्या ओवर एंड आउट क्यों बोलते हैं? इसका रीजन ये होता है कि इसमें एक टाइम पे जब कोई बोल रहा होता है दूसरा बोलेगा तो आवाज़ नहीं आएगी। तो जब हम अपनी पूरी बात रख लेते हैं, अगले को पता चले कि हाँ हमने अपनी पूरी बात रख ली है, तो लास्ट में हम क्या बोलते हैं, ओवर एंड आउट, ताकि अगर वो बोलना स्टार्ट करेगा तो हमारे पास आवाज़ आएगी। नेक्स्ट होता है फुल डुप्लेक्स, जैसे कि आपका मोबाइल फ़ोन फुल डुप्लेक्स का एग्जांपल है। सेम टाइम पे अगर दोनों बोल रहे हैं तो एक दूसरे को आवाज़ सुनाई पड़ती है। यहाँ पे क्या पूछा गया, निम्नलिखित में से कौन सा संचार मोड दो तरफा यातायात का समर्थन करता है, मींस लेकिन एक समय में केवल एक दिशा में। तो option B half duplex is the right answer. क्या हो जाएगा, हाफ डुप्लेक्स। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से सबसे धीमी ट्रांसमिशन स्पीड किसकी है? सबसे धीमी ट्रांसमिशन स्पीड किस कि, किसकी है? देखिए दो तरह के कम्युनिकेशन माध्यम हो सकते हैं, एक होता है वायरलेस और दूसरा होता है वायरलेस और दूसरा होता है विथ वायर या वायर्ड। आप कुछ इस तरह से कर सकते हैं, वायर्ड और वायरलेस। तो वायर्ड में हम केबल का इस्तेमाल करते हैं। कौन कौन से केबल्स होते हैं, जैसे कि twisted pair, coaxial cable, optical fibre, ये क्या है, वायर्ड, वायर्ड कनेक्शंस होते हैं। और वायरलेस में क्या आता है, जैसे कि आपका ब्लूटूथ हो गया, वाईफाई हो गया, इंफ्रारेड हो गया, ये सभी क्या है, ये वायरलेस कम्युनिकेशंस होते हैं। एनएफसी आप जानते होंगे, एनएफसी सुना होगा, मोबाइल फोन्स में पहले ही आता था, हालांकि इस समय इसका इस्तेमाल नहीं हो रहा है, तो ये भी वायरलेस होता है। तो निम्न में से सबसे धीमी ट्रांसमिशन स्पीड किसकी है? इनमें से सबसे धीमी ट्रांसमिशन स्पीड की बात करें तो ट्विस्टेड पेयर की इनमें से सबसे धीमी ट्रांसमिशन स्पीड होती है। Option A twisted pair is the right answer. क्या है, ट्विस्टेड पेयर। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन किसी नेटवर्क में सबसे महत्वपूर्ण शक्तिशाली कंप्यूटर है? निम्नलिखित में कौन किसी नेटवर्क में सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर है? किसी भी नेटवर्क में सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर कौन सा होता है? नेटवर्क सर्वर। कौन सा होता है? नेटवर्क सर्वर सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर माना जाता है क्योंकि ये सर्विसेज प्रोवाइड करता है। Option B network server is the right answer. Welcome. Next question देखिए, निम्न में से कौन वायरलेस लैन का नुकसान है? वायरलेस लैन जिसको हम डब्ल्यू लैन के नाम से भी जानते हैं, डब्ल्यू लैन, इसका फुल फॉर्म एग्जाम में कई बार पूछ लिया जाता है। डब्ल्यू लैन का पूर्ण रूप क्या है? तो वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क। और इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा? वाईफाई। ये किसका एग्जाम्पल है? W LAN, wireless local area network का।
तो निम्नलिखित में से कौन वायरलेस लैन का नुकसान है? सबसे पहला ऑप्शन देखिए, डेटा धीमी डेटा ट्रांसमिशन, ये बिल्कुल सही है, ये भी एक नुकसान होता है। दूसरा है उच्च त्रुटि दर, इसमें एरर रेट हाई होता है क्योंकि वायरलेस है, जाहिर सी बात है इसमें एरर रेट हाई हो जाएगा। तीसरा, विभिन्न कंप्यूटरों से प्रसारण को बाधित करता है। अगर बहुत सारे डिवाइसेस में कनेक्टेड हैं तो कहीं ना कहीं जो ट्रांसमिशन होता है उसकी स्पीड काफ़ी कम हो जाती है, ये इसको बाधित करता है। मीन्स ये सभी इसके नुकसान हैं, किसके? वायरलेस लैन के। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। अच्छा, आप सभी कमेंट सेक्शन में बताइए लैन, मैन और वैन, इन सभी में सबसे कम एरर एरर रेट किसमें होता है? जो यहाँ पे एरर रेट की बात की जा रही ना, इनमें से किसमें सबसे कम एरर रेट है और सबसे अधिक किसमें एरर रेट होगा? लैन, मैन, वैन में। इस टाइप का भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुका है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में ब्लूटूथ किसका उदाहरण है? ब्लूटूथ किसका उदाहरण है? आमतौर पे तीन प्रकार के नेटवर्क होते हैं, लैन, मैन और वैन। ये तो आप जानते होंगे, बट एक और प्रकार का नेटवर्क होता है जिसको बोलते हैं PAN. PAN means personal area network. इसकी रेंज होती है अप टू टेन मीटर। कितनी होती है? अप टू टेन मीटर। और इसका एग्जाम्पल क्या होता है? ब्लूटूथ। तो पूछा गया निम्नलिखित में से ब्लूटूथ किसका उदाहरण है? तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन सी दिया गया, personal area network. Option C is the right answer, personal area network. Local area network के एरर रेट सबसे कम होती है और वैन के एरर रेट सबसे ज़्यादा होती है। जितना करीब का नेटवर्क होगा उतना अच्छा उसमें डेटा ट्रांसमिशन होगा, एरर रेट कम होगा, और जितना दूर का नेटवर्क होगा या बड़ा नेटवर्क होगा उसमें एरर रेट ज़्यादा होगा। तो I hope समझ में आ गया होगा इसमें से बेस्ट कौन सा होता है, लैन। निम्नलिखित में किस तकनीक का उपयोग सिंगल लाइन पर एक से अधिक कॉल भेजने के लिए किया जाता है? आज की क्लास सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास है, बार बार मैं रिपीट कर रहा हूं ताकि जो नए बच्चे जुड़े हैं उनको पता चल जाए। आज हम सिर्फ नेटवर्किंग के 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। शायद ही कोई ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में नेटवर्किंग से जुड़ा हुआ आता है जो इस क्लास से बाहर का होगा। सभी क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं जो नेटवर्किंग से रिलेटेड पूछे जाते हैं। तो निम्नलिखित में से किस तकनीक का उपयोग सिंगल लाइन पर एक से अधिक कॉल भेजने के लिए किया जाता है? क्वेश्चन समझिए क्या है। जैसे कि मान लीजिए बहुत सारे लोग यहाँ पे डेटा भेज रहे हैं या कॉल्स आ रही हैं और हमारे पास एक सिंगल लाइन है जिसके माध्यम से हमें एक जगह से दूसरी जगह भेजना है। मान लीजिए दिल्ली है और ये मुंबई है, तो इसके बीच में एक कम्युनिकेशन सिंगल लाइन बिछी हुई है और दिल्ली के बहुत सारे लोग कॉल कर रहे हैं या बहुत सारे लोग डेटा भेज रहे हैं। इसको हमें मुंबई में भेजना है बहुत सारे लोगों के पास, तो यहाँ पे कौन सा डिवाइस यूज करेंगे? ये होता है मक्स।
ये क्या हो जाएगा? मल्टीप्लेक्सर इसको बोलते हैं। क्या होगा? मल्टीप्लेक्सर। और इसका जस्ट अपोजिट होता है डीमक्स, डी मल्टीप्लेक्सर, जो कि मेनी टू, वो क्या करता है? वन टू मेनी कर देता है। मीन्स अगर एक आ रहा है तो उसको स्प्लिट करके बहुत सारे, जैसे कि यहाँ पे, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे अगर मक्स यूज होगा तो इस जगह पे क्या डी मक्स यूज होगा। ये डी मल्टीप्लेक्सर है, एक इनपुट को मल्टीपल आउटपुट्स में कन्वर्ट कर देता है। और यहाँ पे क्या हो रहा है, मल्टीपल इनपुट्स को सिंगल आउटपुट में कन्वर्ट किया जा रहा है। चलिए इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो डिजिटल ट्रांसमिशन पूछा गया, निम्न में से किस तकनीक का उपयोग सिंगल लाइन पर एक से अधिक कॉल भेजने के लिए किया जाता है? तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है, मल्टीप्लेक्सिंग। किसका इस्तेमाल करते हैं? मल्टीप्लेक्सिंग का इस्तेमाल करते हैं। Option B is the right answer. WiFi किसका उपयोग करता है? वाईफाई में कौन सी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है? वाईफाई में कौन सी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल होती है? इसमें रेडियो वेव्स का इस्तेमाल होता है डेटा ट्रांसमिशन के लिए। क्या इस्तेमाल होता है? रेडियो वेव, रेडियो तरंगे। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेटवर्क डिवाइस टोपोलॉजी में एक ही केबल से जुड़े होते हैं, तो कौन सी टोपोलॉजी है जिसमें सभी डिवाइस एक ही केबल में जुड़े होते हैं? कौन सी डिवाइस, कौन सी टोपोलॉजी है? 50 क्वेश्चंस में से अगर आज आपने 40 प्लस क्वेश्चंस करेक्ट कर लिए तो 100% आप मान के चलिए कि आपका ग्रेड भी अच्छा आएगा और अपना एग्जाम भी क्वालिफाई करेंगे। कम से कम आज की क्लास में आपके 30 टू 40 क्वेश्चंस करेक्ट होने चाहिए टोटल 50 क्वेश्चंस में से। अगर इससे कम है तो आज से लग जाइएगा तैयारी करने के लिए, और मेहनत करनी पड़ेगी। और इस क्लास के लास्ट में हम कुछ इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट के लिंक चैट सेक्शन में शेयर करेंगे, जिनको आप इस क्लास के जस्ट बाद फॉलो करके आप तैयारी करते रहिए। तो नेटवर्क डिवाइस कौन सी टोपोलॉजी में एक ही केबल से जुड़ी होती है? एक टोपोलॉजी होती है जिसको हम बस टोपोलॉजी के नाम से जानते हैं। कौन सी टोपोलॉजी है? बस टोपोलॉजी। ठीक है, इसमें एक मेन लाइन होती है जिसको बैकबोन बोलते हैं, इससे सभी डिवाइसेस कनेक्टेड होते हैं। तो ऑप्शन बी बस टोपोलॉजी। क्या हो जाएगा? Option B bus topology. Very good, पहले आंसर आ चुका है। ऐसे ही आंसर्स आने चाहिए सारे क्वेश्चंस के। अगर आपको ए ग्रेड या एस ग्रेड लाना है तो उम्मीद है आप सभी ने सिलेबस कंप्लीट किया होगा। ईथरनेट पते में कितने बिट्स होते हैं? ईथरनेट पते में कितने बिट्स होते हैं? ईथरनेट एड्रेस में कितने बिट्स होते हैं? ईथरनेट एड्रेस क्या होता है? जिसको आप मैक एड्रेस बोलते हैं ना, उसी को हम ईथरनेट एड्रेस के भी नाम से जानते हैं, ईथरनेट कार्ड।
Thank you हर्षित, हमारी पूरी कोशिश रहती है कि मैं बेस्ट अपना दूं और इसी वजह से हर महीने जो रिजल्ट आता है वो भी हमें बेस्ट मिलता है। हमें भी काफ़ी खुशी होती है कि हमारे साथ जो बच्चे जुड़ते हैं, हम पे भरोसा करते हैं, उनको कुछ ऐसी चीज़ें हम प्रोवाइड करें ताकि वो अपने एग्ज़ाम में सक्सेस हों, अच्छा ग्रेड आए, अच्छा रिजल्ट आए। और इसी से हमें अपना जो अचीवमेंट्स है उसको हम यही मानते हैं कि हमारे साथ जुड़ने वाले सभी बच्चे या ऑलमोस्ट बहुत सारे बच्चे हर महीने बहुत अच्छे ग्रेड से क्वालिफाई होते हैं। तो उसका भी श्रेय आपको भी जाता है क्योंकि आप सब हमारे साथ जुड़ते हैं और मेहनत करते हैं, जो चीज़ें हम बताते हैं उसको प्रॉपर फॉलो करते हैं तो कहीं ना कहीं उसका बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। ऑप्शन सी 48 बिट्स। देखिए यहाँ से दो तीन तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कौन कौन से उसको थोड़ा समझ लीजिएगा। एक तो MAC address, media access control, इसका फुल फॉर्म एग्जाम में पूछ लिया जाता है, इसका साइज पूछ लिया जाता है, 48 बिट्स होता है। कई बार इसको बाइट में भी पूछ लिया जाता है, अगर 48 को बाइट में पूछा जाएगा तो 6 आ जाएगा, 6 बाइट। ओके, एक पूछ लिया जाता है कि ये इसमें कितनी संख्याएं होती है, तो इसमें 12 डिजिट होता है। पूछ लिया जाता है मैक एड्रेस किस भाषा में लिखा जाता है, तो इसको हेक्स कोड में लिखते हैं, मींस हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम में लिखा जाता है। पूछ लिया जाता है मैक एड्रेस किस प्रकार का एड्रेस है, तो ये फिजिकल एड्रेस होता है। ये सारी चीजें याद रखिए, इन सभी से क्वेश्चंस आते हैं और अभी तक पूछे जा चुके हैं। नेटवर्क पर उपकरणों को आपस में जोड़ने की व्यवस्था को क्या कहा जाता है? नेटवर्क पर उपकरणों को आपस में जोड़ने की व्यवस्था को क्या कहा जाता है? जैसे आपके पास कुछ नेटवर्किंग डिवाइसेस हैं, कंप्यूटर हो गया, लैपटॉप हो गया, मोबाइल हो गया, टैबलेट हो गया, इनको आपस में आप जोड़ना चाहते हैं तो इसके अरेंजमेंट को किस नाम से जानते हैं? इसके अरेंजमेंट को हम किस नाम से जानते हैं? Topology. Option D correct answer है। कौन कौन सी टोपोलॉजी होती है? Star, mesh, ring, bus, tree, hybrid, ये सभी क्या हैं? टोपोलॉजीज के नाम हैं, जो कि मैंने टोपोलॉजी के चैप्टर में बहुत डिटेल में बताया है। कौन सी टोपोलॉजी का कब इस्तेमाल होता है, उसका बेनिफिट क्या है, मेरिट एंड डीमेरिट, सारी चीज़ें मैंने एक्सप्लेन की है जिन बच्चों ने खासतौर पे हमारा पेड बैच ज्वाइन किया है। निम्नलिखित में कौन सा नेटवर्क डिवाइस फिजिकल लेयर पर कार्य करता है? इनमें से कौन सा नेटवर्किंग डिवाइस फिजिकल लेयर पे कार्य करता है? अब देखिए यहाँ पे लेयर की बात आ रही, तो ये लेयर क्या होते हैं उस बारे में थोड़े से आ, थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ से कई सारे क्वेश्चंस बनते हैं। जब लेयर्स की बात आती है तो यहाँ पे एक नेटवर्किंग मॉडल होता है ओएसआई, इसको बोलते हैं ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन। इसमें कितनी लेयर होती है ये भी पूछा जाता है, सेवन लेयर्स होती हैं। इन सेवन लेयर्स के नाम भी आपको याद रखने हैं क्योंकि नाम भी पूछे जाते हैं, जैसे कि A P S T N D P, बहुत बार मैंने अपने वीडियोस में बताया है, रट गया होगा अगर आपने बहुत सारे वीडियोस हमारे देखे हैं। P means physical layer, D data link layer, N network layer, T transport layer, S session layer, P presentation layer और ए एप्लीकेशन लेयर, जो कि सातवीं लेयर होती है। फिजिकल लेयर सबसे पहली लेयर है।
इस क्वेश्चन में पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सा नेटवर्क डिवाइस फ़िज़िकल लेयर पे कार्य करता है? तो इनमें से कौन सा networking device physical layer mean सबसे पहली लेयर पे काम करता है? तो सबसे पहली लेयर पे जितने भी वायर्स होते हैं या रिपीटर्स हैं, ये कहाँ पे काम करते हैं? फ़िज़िकल लेयर्स पे। जितने भी प्रकार के केबल्स हैं वो सभी फ़िज़िकल लेयर पे काम करते हैं। इसी वजह से इसका नाम भी रखा गया फ़िज़िकल। तो फ़िज़िकल जो कनेक्टिविटी होती है ना, उसके लिए जितने भी हम डिवाइसेस यूज़ करते हैं वो सभी फ़िज़िकल लेयर पे काम करते हैं। मीन्स यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है रिपीटर। रिपीटर क्या है? एक नेटवर्किंग डिवाइस है। इसका काम क्या होता है? जब हम डेटा एक जगह से दूसरी जगह भेजते हैं ना, तो यहाँ पे एक पर्टिकुलर डिस्टेंस के बाद जो सिग्नल जाते हैं उनकी जो स्ट्रेंथ होती है वो कम हो जाती है। जैसे यहाँ से एक पैटर्न जा रहा है, इस तरीके का सिग्नल धीरे धीरे करके लॉस हो जाएगा और कुछ इस तरीके का बन जाएगा। तो डेटा अगर हम मान लीजिए यहाँ से भेज रहे हैं ए, हो सकता है यहाँ पे कुछ और पहुँच जाए, कोई भी गार्बेज डेटा, तो इसको इंप्रूव करने की रिक्वायरमेंट होती है। तो रिपीटर एक नेटवर्किंग डिवाइस होता है जो कहीं बीच में लगा रहता है। ये जिस तरह के पैटर्न आ रहे हैं उसी टाइप के पैटर्न को रीजनरेट करके आगे की लाइन पे फॉरवर्ड कर देता है ताकि सही जानकारी एंड यूजर तक पहुँच जाए। तो यहाँ पे भी ए मिलेगा या फिर ए का पैटर्न आगे जनरेट करके भेज देता है। तो ऑप्शन सी रिपीटर कहाँ पे काम करता है? फिजिकल लेयर पे, ओएसआई मॉडल की फिजिकल लेयर पे। अगला क्वेश्चन देखिए, रिपीटर कोई एम्पलीफायर नहीं होता है, ये भी याद रखिए, एम्पलीफायर नहीं होता है कि सिग्नल को एम्पलीफाई कर देगा, सिग्नल को रीजनरेट करता है, उसी पैटर्न के सिग्नल को जो रिपीटर होता है रीजनरेट करके आगे की लाइन पे फॉरवर्ड कर देता है। इनक्रिप्शन और डिक्रिप्शन किस लेयर का कार्य है? इनक्रिप्शन और डिक्रिप्शन किस लेयर पे होता है? मैंने सात लेयर बताई ना वो एसआई मॉडल में, तो इनक्रिप्शन और डिक्रिप्शन किस लेयर पे होता है? आज की क्लास सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास है, एक एक क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ये कौन से लेयर होती है? प्रेजेंटेशन लेयर। इसमें इंक्रिप्शन, डिक्रिप्शन और एरर डिटेक्शन, ये तीन चीजें होती हैं। कौन कौन सी? इंक्रिप्शन, डिक्रिप्शन और error detection. Option B is the right answer. Presentation layer जो कि छठी लेयर होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, बॉड दर या बॉड रेट क्या है? पिछली क्लास में शायद इसके बारे में मैंने थोड़ा सा बताया था, तो बल बताइए जल्दी से क्या है बॉड रेट क्या है? शायद बैंडविड्थ के बारे में मैंने लास्ट क्लास में बताया था। बॉड रेट बताइए क्या होता है? बॉड रेट होता है प्रति सेकंड सिग्नल बदलने की संख्या। प्रति सेकंड सिग्नल बदलने की संख्या को क्या बोलते हैं? Baud rate. Option A correct answer है। Number of signal change per second क्या होता है? Number of signal change per second, जिसको हम बॉड रेट के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर होगा। कौन सी टोपोलॉजी सुरक्षा, मजबूत और ट्रैफिक फैक्टर को खत्म करने को आ, पर कार्य करती है या फिर जिसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं? कौन सी टोपोलॉजी सुरक्षा मजबूत और ट्रैफिक फैक्टर को खत्म करने को कवर करती है? एक टोपोलॉजी होती है मेश टोपोलॉजी। इसकी खासियत क्या है, इसमें जितने भी सिस्टम्स होते हैं ना वो आपस में एक दूसरे के साथ डायरेक्ट केबल के माध्यम से जुड़े होते हैं। इस तरह से जब कोई भी सिस्टम एक दूसरे के साथ डायरेक्ट सिस्टम के माध्यम से एक दूसरे से जुड़ा होता है तो उस केस में क्या होता है, अगर इस सिस्टम को कोई डेटा भेजना है इसके पास तो इसकी जो डेडिकेटेड लाइन है ना इसके माध्यम से डेटा भेजेगा, ये डेटा किसी और के पास नहीं जाएगा। तो चांसेस क्या होंगे, ये डेटा ज़्यादा सिक्योर रहेगा, प्लस यहाँ पे ट्रैफिक का भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा क्योंकि इसके लिए तो डायरेक्ट डेडिकेटेड लाइन्स है। जैसे जितने इंसान, मान लीजिए एक, एक सिटी में कुछ लोग रहते हैं और उन सभी के लिए डेडिकेटेड रोड बना दी जाए कि उस रोड पे सिर्फ वो पर्सन जाएगा और कोई नहीं जाएगा, तो क्या वहाँ पे कभी ट्रैफिक होगा? नहीं होगा। क्या कोई सिक्योरिटी इशू होगा? नहीं होगा, क्योंकि दूसरा कोई आता ही नहीं उस रोड पे, सिर्फ अकेला वही इंसान जा सकता है जिसके लिए वो रोड बनाई गई। तो इसी वजह से जो मेश टोपोलॉजी होती है वो सबसे बेस्ट टोपोलॉजी मानी जाती है, बट ये सबसे ज़्यादा खर्चीली है क्योंकि इसमें नंबर ऑफ केबल ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं, इसी वजह से आमतौर पे इसका इस्तेमाल ना के बराबर होता है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है क्या, मेश टोपोलॉजी, जिसमें सभी सिस्टम डायरेक्ट केबल के माध्यम से एक दूसरे के साथ जुड़े होते हैं। दो अलग प्रकार के नेटवर्क को जोड़ने के लिए किसका उपयोग करेंगे? अभी अभी मैंने शुरुआत में इसके बारे में बताया था। दो अलग प्रकार के नेटवर्क को जोड़ने के लिए किसका उपयोग करेंगे? क्वेश्चन सेम है बट पूछने का तरीका बदल दिया गया है, और ये क्वेश्चन पिछले महीने लगभग दो बार पूछा गया और इसी तरह से, जैसे पहला वाला क्वेश्चन था वो भी ट्रिपल सी एग्जाम में आ चुका है और ये क्वेश्चन भी आ चुका है। तो क्वेश्चन सेम होते हैं, कई बार उनको पूछने का तरीका बदल दिया जाता है। जी हाँ, ऑप्शन डी गेटवे का इस्तेमाल किया जाता है। Option D is the correct answer. अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ब्रिज ओएसआई मॉडल के किस परत पर कार्य करता है? ब्रिज जो कि दो अलग-अलग लेयर्स को आप मींस दो अलग-अलग प्रकार की लाइंस को आपस में जोड़ने के लिए यूज करते हैं। तो ये जो ब्रिज नेटवर्किंग डिवाइस है वो ओएसआई मॉडल की किस लेयर पे कार्य करता है? ओएसआई मॉडल में कितनी लेयर्स हैं? सेवन। क्लास में आपको याद करा देंगे बहुत सारी चीजें, आपको अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं होगी। आप अपना हंड्रेड परसेंट हमारे साथ दीजिए और हम अपना हंड्रेड परसेंट आप सभी के लिए देते हैं ताकि आप बेस्ट रिजल्ट लाएं और एक बार में अपना एग्जाम क्वालिफाई करें। एक कहावत होती है ना, भरोसा बड़े काम की चीज। अगर आप हमसे ट्रस्ट करते हैं, भरोसा करते हैं, तो आप मन से पढ़ेंगे कंटेंट को तो हंड्रेड परसेंट आप अपने एग्जाम में सक्सेस होंगे और अच्छे ग्रेड के साथ सक्सेस होंगे, क्योंकि हमने अपना बेस्ट दिया है और बेस्ट कंटेंट प्रोवाइड किया है। तो ब्रिज ओएसआई मॉडल के किस परत पे कार्य करता है?
जी हाँ, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डेटा लिंक लेयर। कौन सी layer? Data link layer. Data link layer कौन सी लेयर होती है, किस नंबर की लेयर है, जरा कमेंट सेक्शन में बताइए। अभी अभी मैंने बताया है ओएसआई मॉडल में डेटा लिंक लेयर किस नंबर की लेयर है, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी या सातवीं, किस नंबर की लेयर है। अगला क्वेश्चन देखिए, डीएचसीपी सर्वर क्लाइंट को क्या प्रदान करता है? सबसे पहले तो डीएचसीपी क्या है ये पता होना चाहिए, dynamic host configuration protocol. Dynamic host configuration protocol, सबसे पहले इसको ध्यान दीजिए। ये क्या होता है, एक प्रोटोकॉल होता है, इसका फुल फॉर्म भी एग्जाम में आ चुका है। डायनेमिक होस्ट जो कॉन्फ़िगरेशन प्रोटोकॉल होता है वो क्या करता है, डायनेमिक आईपी, जो नेटवर्क से जुड़े हुए सिस्टम्स होते हैं उनको डायनेमिक आईपी असाइन करने का काम करता है। आपको वहां पे आईपी डालने की जरूरत नहीं होगी। ये जो डीएचसीपी सर्वर होता है वो सभी नेटवर्क से कनेक्टेड सिस्टम को ऑटोमेटिक आईपी असाइन कर देता है। तो क्या करेगा, सभी क्लाइंट को क्या प्रदान करता है, IP address, means option B correct answer है, आईपी एड्रेस असाइन करता है DHCP server. Option B is the correct answer. बहुत से बच्चे ए बता रहे हैं, जिनका बी है बिल्कुल सही, ए वाले थोड़ा और पढ़ लो। आईपीवी सिक्स पते का आकार क्या है? आईपीवी सिक्स पते का आकार क्या है? देखिए दो वर्जन आईपी के इस्तेमाल होते हैं, आईपी मींस इंटरनेट प्रोटोकॉल, और ये क्या होता है, हमारे सिस्टम का एक वर्चुअल एड्रेस है। क्या है? वर्चुअल एड्रेस। और इसके कितने वर्जन हैं, एक तो आईपीवी फोर होता है जो कि थर्टी टू बिट इसका साइज है, और आईपीवी सिक्स जो होता है इसका साइज होता है वन ट्वेंटी एट बिट। कितना है? One twenty eight bits. Option C बिल्कुल सही आंसर है। तो ये तो हंड्रेड परसेंट सभी का आंसर सही होना चाहिए और है भी, अच्छी बात है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेटवर्क में बैंडविड्थ का क्या अर्थ है? नेटवर्क में बैंडविड्थ का क्या अर्थ है? शायद लास्ट क्लास में मैंने इस टाइप का क्वेश्चन डिस्कस किया था, हालांकि वो डिफरेंट क्वेश्चन था और ये डिफरेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन थोड़े से अलग लैंग्वेज में लिखे गए हैं। संचार चैनलों की संचरण क्षमता, transmission capacity of a communication channel. जैसा मैंने एग्जांपल बताया था लास्ट क्लास में, जैसे ये चार इंच का एक पाइप है तो मैक्सिमम वाटर सप्लाई कितनी की जा सकती है? चार इंच की की जा सकती है। वैसे जो नेटवर्किंग केबल्स होते हैं, किसी केबल में मैक्सिमम कितना डेटा भेजा जा सकता है एक साथ, तो transmission capacity of a communication channel. यहाँ पे कम्युनिकेशन चैनल का मतलब है माध्यम, जैसे केबल हो गया या जो भी आप यूज करते हैं कम्युनिकेशन मीडियम। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देखिए, संदेश भेजने के लिए एक कनेक्शन उन्मुख विश्वसनीय सेवा प्रदान करता है। संदेश भेजने के लिए एक कनेक्शन उन्मुख विश्वसनीय सेवा प्रदान करता है। ये क्वेश्चन शायद आप में से बहुत से बच्चों को नहीं समझ में आएगा, इवन नाइन्टी परसेंट बच्चे होंगे जो शायद इसको नहीं समझ पाएंगे।
अगर समझ में आ रहा है तो जल्दी से राइट आंसर बता दीजिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। Question number 23, option B correct answer यहाँ पे टीसीपी प्रोटोकॉल है, option B. Very good Shiva and, uh, जिन लोगों ने भी ऑप्शन बी बताया था बिल्कुल सही। बहुत से बच्चे ऑल के साथ जा रहे हैं, पता नहीं किसको फॉलो कर रहे हैं, किसी एक ने बताया होगा ऑल तो सबके लिए ऑल हो गया। ठीक है, इसको बेटा समझ लीजिए क्वेश्चन क्या है, इससे और भी क्वेश्चंस बनते हैं जो कि आपके एग्जाम में आ चुके हैं। देखिए यहाँ पे कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल की बात की जा रही है। कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल सिर्फ एक है, TCP protocol, transmission control protocol जो होता है कनेक्शन ओरिएंटेड होता है। और यूडीपी जो प्रोटोकॉल होता है, यूडीपी यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल, ये कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल होता है। तो पूछा गया संदेश भेजने के लिए कनेक्शन उन्मुख विश्वसनीय सेवा प्रदान करता है, ये गारंटी प्रोवाइड करता है डेटा भेजने की। ठीक है, अब ये कनेक्शन ओरिएंटेड का मतलब क्या है, इसको एग्जांपल के साथ अगर हम एक्सप्लेन कर देंगे तो सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी। मान लीजिए हमारे पास एक कुछ सिस्टम्स हैं इस तरह से, और इनके बीच में कम्युनिकेशन लाइंस हैं, जैसे ये इससे जुड़ा हुआ है, ये इससे जुड़ा है, ये इससे जुड़ा हुआ है, ये इससे भी जुड़ा है, इससे भी जुड़ा है और यहाँ से भी जुड़ा है। ठीक है, ये कुछ कनेक्शंस हैं, या फिर ये यहाँ से भी डायरेक्ट जुड़ा हुआ है। अब मान लीजिए हमारा एक सिस्टम है ए और दूसरा सिस्टम है यहाँ पे डी, इसके पास डेटा जाना है ए से डी के पास। तो देखिए ए से डी के पास डेटा भेजने के कितने रास्ते हैं, यहाँ से भेज सकते हैं इधर की तरफ, फिर यहाँ से यहाँ भेज सकते हैं। दूसरा चाहे तो यहाँ से यहाँ भेजेंगे और इससे यहाँ पे आ जाएगा, या फिर हम डायरेक्ट इसके माध्यम से भेज सकते हैं। तो डी के पास डेटा भेजने के कई सारे रास्ते हैं। अगर हम यहाँ पे टीसीपी प्रोटोकॉल का इस्तेमाल करेंगे तो ये सबसे पहले क्या चेक करता है, कौन से रास्ते से डेटा भेजें जिससे डेटा को तेजी से भेजा जा सके, मीन्स वहाँ पे ट्रैफिक तो नहीं है। अगर ट्रैफिक नहीं है तो ये अपना पाथ एस्टेब्लिश कर देगा। पाथ एस्टेब्लिश करने का मतलब क्या है, ये एक पाथ सेट कर लेगा। मान लीजिए इसको लगा कि इधर से अगर हम डेटा भेजेंगे तो हमारा डेटा बहुत तेजी से जाएगा, तो इसने एक पाथ एस्टेब्लिश कर लिया। अब अगर इसको टेन के बी का डेटा भेजना है तो ये पूरा का पूरा डेटा इसी रास्ते से भेजेगा। इस टेन के बी डेटा भेजने के दौरान ये पाथ चेंज नहीं करेगा, भले इसमें कितना भी ट्रैफिक हो जाए या कुछ भी हो जाए, बट ये डेटा इसी रास्ते से भेजेगा। इसी वजह से क्या बोलते हैं, कनेक्शन ओरिएंटेड। ये कनेक्शन एक बार स्टेब्लिश कर लेता है तो डेटा उसी रास्ते से भेजा है, भेजता है। जबकि जो यूडीपी है, एक बार इसने पाथ एस्टेब्लिश किया, अगर उसको लगा नहीं यहाँ पे कंजेशन बहुत है, यहाँ पे डेटा भेजने में हमें डेटा स्पीड हमारी स्लो हो रही है, तो ये क्या करेगा, जितना डेटा इस रास्ते से भेज सकता है भेज दिया, उसके बाद ये दूसरा पाथ एस्टेब्लिश कर लेता है और उस रास्ते से डेटा भेजना शुरू कर देता है। तो इसको क्या बोलते हैं, यूडीपी, यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल। तो जैसे कि टीसीपी का इस्तेमाल अदर कम्युनिकेशंस के लिए करते हैं और यूडीपी का इस्तेमाल हम करते हैं स्ट्रीमिंग के लिए। जैसे स्ट्रीमिंग है जिसमें हाई बैंडविड्थ के साथ में हमें हायर रेट में डेटा ट्रांसमिट करना है, तो यूडीपी का इस्तेमाल होता है उस केस में। तो option B TCP is the right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, किस टोपोलॉजी के लिए मल्टी पॉइंट कनेक्शन की आवश्यकता होती है? I hope आप सब इसके बारे में जानते होंगे। किस टोपोलॉजी के लिए मल्टी पॉइंट कनेक्शन की आवश्यकता होती है, जल्दी से बताइए। क्लास बिल्कुल बीच में मत मिस कीजिएगा। आज सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम डिस्कस कर रहे हैं जो कि नेटवर्किंग के क्वेश्चन हैं। शायद ही इस तरह के क्वेश्चंस आपको एक साथ किसी एक क्लास में मिले। तो ये कौन सी टोपोलॉजी होती है, किस टोपोलॉजी के लिए मल्टी पॉइंट कनेक्शन की आवश्यकता होती है, जल्दी से बताइए। Multi point connection, multi point connection किसमें होता है? ऑप्शन बी बस टोपोलॉजी होगा, ऑप्शन बी ये मल्टी पॉइंट कनेक्शन होता है, स्टार नहीं मैं सॉरी बस होगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखिए, आईपी पते के किस वर्ग में डिफॉल्ट रूप से सबसे अधिक होस्ट पते होते हैं? ये क्वेश्चन भी लगभग 80% बच्चे नहीं जानते होंगे। आप में से जो भी जुड़े हुए हैं उनमें से 80% बच्चे शायद इस क्वेश्चन के बारे में नहीं जानते होंगे। आईपी पते के किस वर्ग मींस क्लास में डिफॉल्ट रूप से सबसे अधिक होस्ट पते होते हैं, इसको थोड़ा डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो यहाँ पे वर्ग की बात की जा रही है, मींस क्लास की बात की जा रही है, आईपी क्लास। तो जो I P V six sorry I P V four होता है, इसको पांच क्लासेस में डिवाइड किया गया, class A, class B, class C, class D और क्लास ई। इनके आईपी रेंज के बारे में पूछा जाता है कि कौन से क्लास की आईपी में क्या रेंज होती है। तो रेंज भी आप चाहें तो नोट कर लीजिए। क्लास ए स्टार्ट होता है जीरो से और इसकी अपर रेंज होती है 127। क्लास बी स्टार्ट होता है 128 से और इसकी अपर रेंज होती है 191। क्लास सी स्टार्ट होता है 192 से और इसकी अपर रेंज क्या होगी 223। क्लास डी जो होता है इसकी अपर रेंज होती है 224, सॉरी लोअर रेंज, और अपर रेंज होती है 239। ऐसे ही क्लास ई की बात करें तो ये लोअर रेंज होती है 240 और अपर रेंज होती है 255। तो ये रेंज होती है, इससे आप पहचान सकते हैं किसी आईपी को कि वो किस क्लास का आईपी है। जैसे हम यहाँ पे एक एग्जांपल देते हैं, हमने लिखा 168.9.32.7। अब जल्दी से बताइए ये किस क्लास का आईपी है।
तो जो यहाँ पे जो आईपी एड्रेस होता है उसको चार भागों में डिवाइड किया गया है। चार भागों में, क्योंकि ये बत्तीस बिट का होता है तो हर एक भाग कितने बिट का होगा? एट एट बिट का होता है, एट एट बिट का होता है। और आईपी के क्लास का पता करने के लिए आपको सबसे पहला भाग देखना है, ये वाला भाग। ये नंबर कहां पर आ रहा है, किस जगह पे आ रहा है? 168 किसके बीच आएगा? 128 और 191 के बीच। तो मीन्स ये किस क्लास का आईपी है? ये क्लास बी का आईपी एड्रेस है। तो ऐसा भी क्वेश्चन एग्जाम में आता है, एक आईपी एड्रेस लिखा होगा और पूछ लिया जाएगा ये किस क्लास का आईपी है। तो आप इससे, अगर आपको ये रेंज याद है तो जस्ट आप पहले भाग को देखिए ये कहां पर आ रहा है, किस नंबर्स के बीच में आ रहा है, उससे आप उसका क्लास निकाल सकते हैं। तो ये तो हो गई आईपी क्लास की बात। अब बात कर लेते हैं जो होस्ट एड्रेस होते हैं वो कैसे निकालते हैं। आप एक सेकंड में इसको याद कर लेंगे, अगली बार जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन आएगा हंड्रेड परसेंट आप उसे जरूर सॉल्व कर पाएंगे। स्नैपशॉट नहीं लिया तो थोड़ा सा वीडियो पीछे कर लीजिए, स्नैपशॉट ले लीजिएगा, फिर आगे बढ़िए। ओके, तो होस्ट एड्रेस की बात करें जो क्लास ए होता है, इसमें जैसा कि मैंने बताया कितने भाग होते हैं, चार भाग होते हैं। चलिए चार भाग कर देते हैं। क्लास बी की बात करें तो इसमें भी सेम यही होगा, इसमें भी अगर क्लास बी का आईपी है तो इसमें भी चार भाग होंगे, क्लास सी का है तो इसमें भी चार भाग होते हैं इस तरह से। अब इसमें सबसे पहले आता है नेटवर्क आईडी। तो जो क्लास ए होता है उसमें नेटवर्क आईडी कितना होता है? नेटवर्क आईडी जो है वो होता है एट बिट का, एट बिट का नेटवर्क आईडी है। मीन्स यहां पे 24 बिट का क्या हो जाएगा? होस्ट आईडी। 24 बिट का होस्ट आईडी हो जाएगा। ऐसे अगर हम क्लास बी की बात करें तो इसमें 16 बिट का होता है नेटवर्क आईडी। क्या है? नेटवर्क आईडी 16 बिट का होता है, मींस दो भाग। और यहां पे 16 बिट का होस्ट आईडी भी हो जाएगा, होस्ट आईडी ये भी 16 बिट का होता है। अगर क्लास सी की बात करें तो इसमें जो नेटवर्क आईडी है वो हो जाता है 24 बिट का नेटवर्क आईडी होगा, मींस ये तीन भाग कवर करेगा। और इसमें 8 बिट का क्या हो जाएगा? होस्ट आईडी। तो अब आप बता सकते हैं, इनमें से पूछा गया था आईपी पते के किस वर्ग में डिफॉल्ट रूप से सबसे अधिक होस्ट पते होते हैं। तो होस्ट पते उसी में सबसे ज्यादा होंगे जिसका होस्ट साइज सबसे बड़ा होगा। तो होस्ट साइज सबसे बड़ा किसका है? अगर आप इसको देखें तो यहां पे 24 बिट का होस्ट आईडी किसमें, क्लास ए में दिया गया है। होस्ट आईडी किसका सबसे ज्यादा है? क्लास ए में सबसे ज्यादा होस्ट आईडी है। देखिए किसी भी टॉपिक से क्वेश्चंस आ सकते हैं, ऐसा कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है और ऐसा कोई भी बेकार टॉपिक नहीं जहां से क्वेश्चंस नहीं आएंगे। एग्जामिनर कहां से क्वेश्चन देगा, किस टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चंस आएंगे, किसी को नहीं पता रहता है। आप सभी को सिलेबस कंप्लीट करना है, ये सबसे अच्छी बात है। कोई भी कोर्स कर रहे हो इंपॉर्टेंट मत पूछिए, पूरा सिलेबस इंपॉर्टेंट होता है। हो सकता है जिसको आप इंपॉर्टेंट नहीं मान रहे हैं, हो सकता है उसी टॉपिक से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आ जाएं, तो फिर आप सोचेंगे सर ने गलत बता दिया। तो पूरा सिलेबस इंपॉर्टेंट है, आपको पूरा सिलेबस कवर करना है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। ऐसा कुछ भी जरूरी नहीं कि लिब्रे ऑफिस से ज़्यादा क्वेश्चंस आएंगे, ट्रू फॉल्स ज़्यादा आएंगे, सब कुछ फिक्स नहीं होता है। जब आप एग्जाम रियल में देने जाएंगे तो ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। इनमें से हल्का प्रोटोकॉल कौन सा है? इनमें से हल्का प्रोटोकॉल कौन सा है? सबसे लाइट वेट प्रोटोकॉल किसको कहा जाता है? Option A SST is the right answer. SST इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। मैक एड्रेस किस प्रकार का एड्रेस है? शुरुआत में मैंने इसके बारे में बताया था किस प्रकार का एड्रेस होता है, फिजिकल एड्रेस। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है, मैक एड्रेस फिजिकल एड्रेस है। अगला क्वेश्चन देखिए, एचटीएमएल भाषा का प्रयोग किसमें किया जाता है? आप सभी प्लीज राइट आंसर्स क्या है कमेंट सेक्शन में कमेंट करते रहिए। एचटीएमएल भाषा का उपयोग किसमें किया जाता है, जल्दी से बताइए। वेब पेज बनाने के लिए, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा, वेब पेज बनाने के लिए। किसी निश्चित समय के लिए प्रेषित डेटा की मात्रा को कहा जाता है। देखिए तीसरी बार ये क्वेश्चन हम डिस्कस कर रहे हैं, क्वेश्चन का आंसर सेम है बट पूछने का तरीका बदल दिया गया है, बैंडविड्थ, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देखिए, डब्ल्यू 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 का पूरा नाम क्या है? वर्ल्ड वाइड वेब वार्म, जो कि एक सर्च इंजन का नाम है। और इसके साथ एक और कहानी जुड़ी हुई, ये विश्व का सबसे पहला सर्च इंजन होने वाला था, बट विश्व का सबसे पहला सर्च इंजन कौन सा है? आर्ची। ये सर्च इंजन पहले डेवलप हो चुका था आर्ची से, बट इसको पब्लिकली रिलीज बाद में किया गया, इसकी वजह से ये सबसे पहला सर्च इंजन नहीं बन पाया था। टोपोलॉजी जिसमें सभी सिस्टम केंद्रीय कनेक्शन बिंदु से जुड़े होते हैं, मल्टी पॉइंट्स की बात हो रही थी, बस टोपोलॉजी का जो आंसर मैंने बताया था, सभी सिस्टम केंद्रीय बिंदु से कनेक्टेड होते हैं, star topology, option D correct answer है, option D is the right answer. UTP का पूरा नाम क्या है? एक और क्वेश्चन यहां से आता है, एसटीपी का पूरा नाम क्या है? ये दोनों क्वेश्चन ट्रिपल सी एग्जाम में आ चुके हैं। यूटीपी अनसील्ड ट्विस्टेड पेयर, क्या होता है? अनसील्ड ट्विस्टेड पेयर, और ये होता है सील्ड ट्विस्टेड पेयर। ऑफलाइन, देखिए यूपीआई ऑनलाइन पेमेंट मेथड है, इसको ऑफलाइन यूज कैसे कर सकते हैं? एसटीपी सील्ड ट्विस्टेड पेयर और UTP unsealed twisted pair, means इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C, unsealed twisted pair, option C बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, गूगल क्रोम की विशेषता है वेब पेज को, गूगल क्रोम की विशेषता है वेब पेज को किसमें सेव कर देता है? गूगल क्रोम में आप एक फैसिलिटी देखते हैं, जैसे आपने कंट्रोल पी किया, उसे आप पीडीएफ फॉर्म में सेव कर सकते हैं। किस फॉर्म में सेव कर सकते हैं? पीडीएफ फॉर्म में। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। टीसीपी आईपी किससे संबंधित है? टीसीपी आईपी क्या कहा जाता है? इसको इंटरनेट प्रोटोकॉल के नाम से भी जानते हैं। रोहित जी, ऐसा जरूरी नहीं है कि लिब्रे ऑफिस से क्वेश्चंस बहुत से आते हैं। देखिए, इसका कॉन्सेप्ट समझिए, ट्रिपल सी का एग्जाम किस तरह से होता है। अगर आप इस लॉजिक को समझ जाएंगे तो आप अच्छे से तैयारी कर लेंगे। देखिए, ट्रिपल सी का एग्जाम हर महीने होता है। इनका एक बहुत बड़ा सर्वर है जिसमें बहुत सारे कई हज़ार या लाख क्वेश्चन यहाँ पे अपलोड किए गए हैं। जब आप एग्जाम देते हैं तो बहुत सारे बच्चे उस टाइम पे सर्वर से कनेक्टेड रहते हैं। अब यहाँ से इसी सर्वर से रैंडमली आपके सिस्टम पे 100 क्वेश्चंस आएंगे, यहाँ पे भी 100 क्वेश्चंस आएंगे। सेम पेपर सबका नहीं होता है ट्रिपल सी एग्जाम में। जितने बच्चे आपके साथ एग्जाम दे रहे होंगे सभी का पेपर सेम नहीं आता है। अब यहाँ से सिस्टम रैंडम 100 क्वेश्चन सेलेक्ट करके आपके सिस्टम पे भेज देता है, आपको एग्जाम देना है। तो क्या ज़रूरी इसमें पाई लिब्रे ऑफिस के ज़्यादा क्वेश्चन आ जाएंगे, ट्रू फॉल्स के ज़्यादा आ जाएंगे, कुछ भी आ सकता है। पूरे सिलेबस से कोई भी क्वेश्चन आ सकता है, कहीं से भी आ सकता है, आपको ये ध्यान रखना है। तो ये जो लोग बताते हैं ना, एग्जाम दे के आते हैं, वो आधी अधूरी जानकारी आपके साथ शेयर करते हैं और कुछ ऐसे लोग इस तरह की इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं जिन्होंने बिना पढ़ाई के, बिना स्टडी के एग्जाम देने चले जाएंगे, फिर बताएंगे इससे क्वेश्चन ज़्यादा आया, उससे ज़्यादा आया, कहीं ना कहीं दूसरे को डिमोटिवेट कर देते हैं। तो प्लीज़ इस तरह की चीज़ें मत कीजिए, आप स्टडी पे फोकस कीजिए। एक बार में आप क्वालिफाई होंगे अगर आपने सिलेबस कंप्लीट किया और कम से कम एक हफ्ते आपने प्रैक्टिस कर ली, तो आराम से आप एक बार में अपना एग्जाम निकाल सकते हैं। कोई भी एग्जाम टफ नहीं होता है, तैयारी करने का तरीका बताता है कि आप पास होंगे या फेल। तो option B website TCP, sorry option B correct answer mark करना है यहाँ पे। इंटरनेट, टीसीपी आईपी क्या है? इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है। तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, चाइना का मशहूर सर्च इंजन कौन सा है? बाइडू। बहुत बेसिक क्वेश्चन है बट रखा है क्योंकि ये आता है बार बार, आपको पता होना चाहिए इसके बारे में। किसी वेब पेज पर एक शब्द जिस पर क्लिक करके अन्य दस्तावेज खोले जा सकते हैं, क्या होता है? हाइपरलिंक। ये भी क्वेश्चन पॉपुलर है, बेसिक है, आता है। एक नीली रेखा है जिसको छूकर हम अगले फाइल पर पहुंच सकते हैं, क्या होता है? नीली लाइन होती है, जो हाइपरलिंक होते हैं ना, उसके नीचे नीली लाइन दिखेगी, तो ये hyperlink, option A correct answer है। ये क्वेश्चन भी बेसिक है बट इंपॉर्टेंट है। Very good Ayush, A grade आया। आप प्लीज़ आप अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिए चैट सेक्शन में। जो बच्चे थोड़ा सा नए हैं, जो, जो पहली बार एग्जाम देने जा रहे हैं, उनको थोड़ा सा अपनी तरफ से आप गाइड कर सकते हैं क्योंकि आपने ए ग्रेड अचीव किया है। तो बताइएगा प्लीज़ कितने दिनों में आपने तैयारी की थी, कहाँ से तैयारी की। आप चाहें तो दो तीन लाइन का एक टेक्स्ट मैसेज चैट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हैं। एनआईसी कार्ड को किससे जोड़ते हैं? एनआईसी कार्ड को किससे जोड़ते हैं? एनआईसी का फुल फॉर्म क्या होता है? Network interface card. Network interface card, ethernet card, LAN card एक ही होता है। ये किससे कनेक्टेड होता है?
किससे कनेक्टेड होता है? मदरबोर्ड से कनेक्टेड होता है। और मदरबोर्ड क्या आपके कंप्यूटर सिस्टम का मेन सर्किट बोर्ड होता है, जिसको मदरबोर्ड के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, टीसीपी आईपी नेटवर्क मॉडल में कितनी परतें होती हैं? शुरुआत में मैंने बता दिया था, उम्मीद है सब याद होगा। ऑप्शन सी सेवन लेयर्स होती हैं, सॉरी ओएसआई मॉडल में सेवन लेयर्स होते हैं, बट टीसीपी आईपी मॉडल में फोर लेयर्स होती हैं। TCP IP model OSI model का ही एक भाग होता है, एक इसका सबसेट आप कह सकते हैं, इसी पर आधारित है। इसमें सेवन लेयर्स को कस्टमाइज करके फोर लेयर्स में कन्वर्ट किया गया है, तो ऑप्शन ए इसमें फोर लेयर्स होती हैं। इंटरनेट के लिए मानक प्रोटोकॉल क्या है? इस क्वेश्चन को एक और तरह से पूछा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा इंटरनेट प्रोटोकॉल है? सेम आंसर हो जाएगा TCP IP. Option A is the right answer, TCP IP. निम्नलिखित में से कौन एक संचार प्रोटोकॉल है? क्लास को थोड़ा सा फास्ट करेंगे, एक्चुअली मेरी नाइन थर्टी पे क्लास होती है ओ लेवल की, आईओटी की क्लास होगी। इससे पहले हमारी सात बजे क्लास थी पाइथन प्रोग्रामिंग की, तो लगातार हमारी इस समय ओ लेवल और ट्रिपल सी में लाइव क्लासेस चल रही, इवन पैड पेड बैचेस की भी क्लासेस चल रही, तो इसकी वजह से थोड़ी सी थकान होती है और रेस्ट करने का टाइम इस समय नहीं मिल रहा है। अपनी तरफ से हम बेस्ट कंटेंट प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं, आप कितना टाइम दे पाते हैं, कितना अचीव कर पाते हैं यहाँ से आप पे डिपेंड करेगा। निम्नलिखित में से कौन एक संचार प्रोटोकॉल है? कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल कौन सा है? टीसीपी आईपी क्या है? कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल, तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। देखिए एक ही टॉपिक पे कितने क्वेश्चंस बन सकते हैं। इंटरनेट पर एक कंप्यूटर से एक फाइल को स्थानांतरित स्थानीय कंप्यूटर पर स्थानांतरित मींस ट्रांसफर करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? इंटरनेट पर एक कंप्यूटर से एक फाइल को स्थानीय कंप्यूटर पर स्थानांतरित मींस ट्रांसफर करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, किस नाम से जानते हैं? डाउनलोड। जब आप इंटरनेट से कोई भी फाइल अपने सिस्टम में सेव करते हैं ना लोकल कंप्यूटर पे, तो उसको क्या बोलेंगे? डाउनलोड। और अगर आप अपने सिस्टम से डेटा कोई भेजते हैं इंटरनेट पे तो उसको बोलते हैं upload. Means option D downloading is the right answer. FTP एक प्रोटोकॉल होता है, यहाँ पे एफटीपी नहीं पूछा गया है, कंफ्यूज मत होइए। यहाँ पे पूछा गया था इंटरनेट पर एक कंप्यूटर से एक फाइल को स्थानांतरित करने पर स्थानांतरित करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, ना कि ये पूछा गया कौन सा प्रोटोकॉल इस्तेमाल होता है। यूआरएल में डोमेन नेम एक प्रोटोकॉल है, डोमेन नेम क्या एक प्रोटोकॉल है?
डोमेन नेम में यूआरएल में डोमेन नेम एक प्रोटोकॉल है। डोमेन नेम क्या होता है? जैसे GyanXp dot com, Gyan XP dot com. यहाँ पे भी बहुत सारे हमने फ्री मॉक टेस्ट अवेलेबल कराए हैं जो कि ट्रिपल सी एग्जाम के पूछे गए क्वेश्चंस आपको यहाँ पे मिलेंगे। तो जब भी टाइम मिलता है आप यहाँ से ही प्रैक्टिस करते रहिएगा। डोमेन नेम डोमेन नेम होता है, ये प्रोटोकॉल नहीं होता है। बट हाँ, यूआरएल में प्रोटोकॉल होता है, जैसे कि एच टी टी पी या एच टी टी पी एस, ये क्या है? प्रोटोकॉल होता है यूआरएल में, जो कि इसके साथ में लगा रहता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फॉल्स, गलत स्टेटमेंट है। कुछ बच्चे ट्रू बता रहे हैं, ये फॉल्स है। यूआरएल डोमेन नेम जो होता है, यूआरएल जो होता है वो डोमेन नेम एक प्रोटोकॉल नहीं है। यूआरएल में जो डोमेन नेम है वो प्रोटोकॉल नहीं होता है। हाँ, इसमें प्रोटोकॉल जरूर होता है, ऐसा कह सकते हैं। एसिमेट्रिक की, एसिमेट्रिक की, ये क्वेश्चन क्रिप्टोग्राफी एक टॉपिक दिया गया है, नेटवर्क साइबर सिक्योरिटी उससे जुड़ा हुआ क्वेश्चन है, इंक्रिप्शन और डिक्रिप्शन से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो दो तरह की कीज होती हैं, एक होती है सिमेट्रिक की और दूसरी होती है एसिमेट्रिक की। इसको हम ज़्यादा डिटेल में नहीं बताएंगे क्योंकि क्लास को हमें थोड़ा सा शॉर्ट रखना है, बहुत लंबा नहीं करना चाहते हैं। तो एसिमेट्रिक सिमेट्रिक की में एक शेयर्ड की होती है, सिंगल की रहती है। याद रखिए अगर पूछा जाए सिमेट्रिक की में कितनी कीज होती हैं तो वन की होती है, कौन सी? शेयर्ड की। और अगर एसिमेट्रिक पूछा जाएगा तो इसमें दो की होती हैं, कौन कौन सी? पब्लिक की और प्राइवेट की। पब्लिक की और प्राइवेट की, मींस ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसका इस्तेमाल कहां पे करते हैं? इंक्रिप्शन के लिए इस्तेमाल करते हैं। टीसीपी आईपी मॉडल में कौन सी लेयर नहीं होती है? इसमें कितनी लेयर होती है? फोर। तो अब बताइए ओएसआई में होती है सेवन, तो इनमें से कौन सी लेयर नहीं होती है? क्योंकि इन्हीं सेवन लेयर्स को कस्टमाइज करके फोर लेयर्स में कन्वर्ट किया गया है। तो इनमें से कौन सी टीसीपी आईपी मॉडल में लेयर नहीं होती है, ये पूछा गया है। तो ऑप्शन सी कनेक्शन लेयर नहीं होती है, कनेक्शन लेयर नहीं होती। Application layer, transport layer, network interface layer और इंटरनेट लेयर, इसमें चार लेयर होती हैं। तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। देखिए यहाँ पे कोई एक्सप्रेशन अगर होता तो मैं जल्दी से उसको सॉल्व करके बताता, बट यहाँ पे डायरेक्ट आंसर है, उसको एक्सप्लेन कर रहे हैं, तो जस्ट आप उस पर फोकस करते रहिए। इंटरनेट एक्सप्लोरर एक प्रसिद्ध ब्राउजर है। जी हाँ, बिल्कुल सही, प्रसिद्ध ब्राउजर है, क्योंकि हमारे विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में इनबिल्ड आता है, इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, हर लोग इसको जानते होंगे।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। दो लैन खंड मीन्स सेगमेंट, दो लैन सेगमेंट किसके द्वारा जुड़े होते हैं? अब ये देखिए क्वेश्चन सेम था, इस क्लास में मैंने इस तरह के तीन से चार क्वेश्चंस रखे और सभी के लैंग्वेज अलग है और सबका आंसर एक ही है। अगर आप देखेंगे तो आंसर एक है। इससे क्या समझ में आया, अगर आप सिलेबस कंप्लीट करके नहीं जाएंगे ना तो सेम क्वेश्चन भी पूछा जाएगा, अलग तरह से पूछ लिया गया, आप उसका आंसर नहीं दे पाओगे क्योंकि आपको सब्जेक्ट नॉलेज नहीं है। इसी वजह से कहते हैं अगर आप एक बार में एग्जाम क्वालिफाई करना है तो सिलेबस कंप्लीट करना मस्ट है। प्रैक्टिस कीजिए बट सिलेबस कंप्लीट करने के बाद। जैसे ए बी सी डी आपने नहीं पढ़ा और आपको कोई इंग्लिश में ऐसे लिखने के लिए दे दे तो इम्पॉसिबल, नहीं कर पाएंगे जब तक आप A B C, A B C D means alphabets को नहीं सीखेंगे। तो वही चीज़ यहाँ पे भी अप्लाई होती है। 47 का राइट आंसर है ऑप्शन डी ब्रिज। बीच बीच ये सारी चीज़ें इसलिए बताते हैं ताकि सही चीज़ें आपको पता चले और सही रास्ते पे आप चलें। आप हमारे साथ जुड़े तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है आपको वो ब-, चीज़ें बताना जिससे आप अपना एग्ज़ाम एक बार में अच्छे ग्रेड से क्वालिफाई करें। इंटरनेट किस नेटवर्क के लिए उपयोग किया जाता है? सॉरी, ईथरनेट पूछा गया है। ईथरनेट किस नेटवर्क के लिए उपयोग किया जाता है? तो ये होता है LAN, option A local area network. आप में से जिनको भी पता है बताइए इंट्रानेट और इंटरनेट में क्या डिफरेंस है? इंट्रानेट और इंटरनेट में क्या डिफरेंस है? चलिए एक ऑप्शन भी आपको दे देते हैं। इंटरनेट और इंट्रानेट में प्राइवेट नेटवर्क कौन सा है? इंटरनेट और इंट्रानेट में प्राइवेट नेटवर्क कौन सा है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ऐसा क्वेश्चन आ चुका है जो मैं अभी आपसे पूछ रहा हूं। डक डक गो is a, duck duck go क्या है? मोस्ट पॉपुलर क्वेश्चन है, आप सब जानते होंगे इसके बारे में, कहीं ना कहीं आपने हमारी क्लास में जरूर देखा होगा। डक डक गो एक सर्च इंजन है। डक डक गो क्या है? Search engine. Duck duck go search engine. Ethernet LAN को भी बोलते हैं, लोकल एरिया नेटवर्क को ईथरनेट के नाम से भी जानते हैं। तो option A search engine, intranet private network है और इंटरनेट पब्लिक नेटवर्क है। Intranet private network, very good, बिल्कुल सही बताया। अगला क्वेश्चन देखिए, यूआरएल का फुल फॉर्म लास्ट में मैंने सबसे बेसिक क्वेश्चन रखा है जो कि आप सभी को पता होगा। एक क्वेश्चन मैंने पूछा था एक दिन क्लास में, एक से दो दिन पहले मैंने पूछा था कि यूआरएल का फुल फॉर्म तो आप सभी जानते हो, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। यूआरआई का फुल फॉर्म आप हमें चैट सेक्शन में बताइएगा, एक कमेंट सेक्शन में बताइएगा। हालांकि बहुत से बच्चों ने रिप्लाई किया था। जी आयुष, ये जितने भी क्वेश्चन हम डिस्कस कर रहे हैं ना, प्रीवियस ट्रिपल सी एग्जाम के पूछे गए सेम टू सेम क्वेश्चन है। आप एग्जाम दे चुके हैं तो ऑलरेडी आपको ये सारी चीज़ें पता है कि मैं किस लेवल के क्वेश्चन डिस्कस करता हूँ। यूआरआई यूनिफॉर्म रिसोर्स आइडेंटिफायर, जिन बच्चों को ने रिप्लाई नहीं दिया था या नहीं पता था तो आप नोट कर लीजिए, इसका भी फुल फॉर्म एग्जाम में आ चुका है, यूनिफॉर्म रिसोर्स आइडेंटिफायर।
यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर यूआरएल का फुल फॉर्म है। जी हाँ, ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। तो आज के क्लास में हमने टोटल 50 नेटवर्किंग के क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, प्योर नेटवर्किंग के क्वेश्चंस हैं और ये क्वेश्चन सभी प्रीवियस ट्रिपल सी एग्जाम में जो दो तीन से चार महीने में पूछे गए थे उन सभी एग्जाम्स के क्वेश्चंस को हम रिव्यू करके निकाल के लेके आए हैं। अभी तक इस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में आ चुके हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास है, आप इस क्लास को अगर बीच में आपने ज्वाइन किया है तो शुरुआत से जरूर देखिए। मैंने स्टार्टिंग में प्रॉमिस किया था कि आप सभी के साथ हम कुछ इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट के लिंक शेयर करेंगे चैट सेक्शन में, तो थोड़ा सा हमें टाइम दीजिएगा, जस्ट फ्यू सेकेंड्स। आ, कुछ इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट के लिंक हम शेयर करने वाले हैं, तो आप इस क्लास के बाद आ, उन प्लेलिस्ट के लिंक को जरूर फॉलो कीजिए। सबसे पहला एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है हमारा जिसमें एक हज़ार क्वेश्चन डिस्कस किए हैं हमने, उसका लिंक हालांकि मैंने पहले भी शेयर किया हुआ है और एक बार फिर से शेयर कर देते हैं। जो बच्चे अभी-अभी हमारे साथ जुड़े हैं उनकी जानकारी के लिए बता दें, अगर आप कंप्लीट रिवीजन चाहते हैं किसी एक वीडियो के माध्यम से, अगर आप इधर-उधर नहीं भटकना चाहते हैं और आपके पास टाइम कम है, तो आप सब जस्ट इस वीडियो को फॉलो कर लीजिएगा। वापस आके आप ज़रूर हमें कमेंट करके बताएंगे कि सर इस वीडियो से हमें वाकई काफ़ी हेल्प मिली। जैसा कि एक बार इसका, इस वीडियो को देखने से पहले इसके कमेंट्स चेक कर लीजिए, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन को चेक कीजिएगा। एक और प्लेलिस्ट आप सभी के साथ हम शेयर करेंगे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ से भी बहुत सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ चुके हैं और इस समय जो मास्टर क्लास चल रही है उसका अलग से मैंने एक प्लेलिस्ट बना दिया है। जो मास्टर क्लास है उसका भी हमने एक प्लेलिस्ट बना दिया है अलग से, जिसका लिंक हम अभी जस्ट शेयर करने वाले हैं। और आप में से बहुत से बच्चे बैंकिंग के भी क्वेश्चंस पूछते रहते हैं, सर बैंकिंग के क्वेश्चंस के लिए कहाँ पे हम जाएं और कहाँ से देखें। तो बस थोड़ा सा पेशेंस बनाए रखिए, ये सारे लिंक्स आज हम अपने चैट सेक्शन में शेयर करेंगे क्योंकि आप सभी आ, को खोजने में प्रॉब्लम होती है, इसी वजह से हम जस्ट चैट सेक्शन में ये सारी चीज़ें शेयर कर रहे हैं। तो आप चैट सेक्शन को बाद में भी फॉलो करके इन वीडियोस तक, इन प्लेलिस्ट तक पहुंच सकते हैं। हालांकि मेरी क्लास है अभी जस्ट इसके बाद, तो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है टाइम मैनेजमेंट करना क्योंकि O Level की क्लासेस लगातार इस समय चल रही हैं। और आप में से जो भी बच्चे O Level की तैयारी कर रहे हैं आप सब ज़रूर हमारे साथ जुड़िएगा। तो एक और प्लेलिस्ट का लिंक हम शेयर कर रहे हैं यहाँ पे, जो कि है मास्टर क्लास की। जो मास्टर क्लास है जिसमें ढेर सारे मास्टर क्लासेस के वीडियोस आपको मिल जाएंगे, इवन इस मंथ के, प्रीवियस मंथ के और इससे पहले जितनी भी क्लासेस हुई हैं सभी का आपको एक प्लेलिस्ट हमने अलग से बनाया हुआ है। इस प्लेलिस्ट को फॉलो कर लीजिए। ये ट्रिपल सी मैराथन क्लासेस या मास्टर क्लासेस आप कह सकते हैं, उसके वीडियोस का लिंक है। चलिए बैंकिंग के क्वेश्चंस के लिए बहुत से बच्चे पूछ रहे थे सर बैंकिंग के क्वेश्चंस कहाँ से देखें, तो उसकी भी प्लेलिस्ट का लिंक हम शेयर करने वाले हैं। जस्ट थोड़ा सा टाइम दीजिएगा, सर्च करने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है।
हाँ, एक और इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट हमें मिला हुआ है, ये भी आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जिन बच्चों ने सिलेबस नहीं कंप्लीट किया है उन सभी को चैप्टर बेस्ड क्वेश्चंस की प्लेलिस्ट जरूर देखनी चाहिए, जिसमें हमने चैप्टर वाइज क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं। चैप्टर वन से लेकर चैप्टर नाइन तक आपको सभी चैप्टर्स के वीडियोस मिल जाएंगे। तो प्लीज़ आप इस प्लेलिस्ट को जरूर देखिए। जो अभी अभी लिंक हम शेयर कर रहे हैं ये चैप्टर वाइज क्वेश्चंस की प्लेलिस्ट है। इसमें आपको चैप्टर वाइज चैप्टर वन से लेकर चैप्टर नाइन तक की सभी वीडियोस के लिंक्स मिल जाएंगे। और अगर आपको हमारे वीडियोस के माध्यम से बेनिफिट मिलता है, हेल्प मिलती है, तो आप सभी से रिक्वेस्ट है प्लीज़ आप आ, हमारे साथ बने रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। प्लस आप लोगों को सजेस्ट ज़रूर कीजिएगा अगर आपको बेनिफिट मिलता है। नहीं मिलता है तो कोई बात नहीं, हंड्रेड परसेंट आप अगर भरोसा करते हैं तो मिलेगा, आप सभी को हेल्प मिलेगी। बट आपको टाइम देना है और हमारे कंटेंट को जिस तरह से हमने चीज़ें डिस्कस की हैं उसको थोड़ा सा फॉलो करना है, प्रॉपर तरीके से देखना है। हंड्रेड परसेंट आप अपने एग्जाम में पास होंगे, वो भी अच्छे ग्रेड से। आप में से बहुत से बच्चे शॉर्टकट कीज़ के बारे में पूछ रहे थे, सर कहाँ से मिलेगा? तो शॉर्टकट कीज़ का जो अगला हम लिंक शेयर करेंगे ये Libre Office Writer, Calc, Impress, इन तीनों की शॉर्टकट कीज़ हैं, इंपॉर्टेंट शॉर्टकट कीज़ हैं। ये सभी प्लेलिस्ट का लिंक आप कहीं पे सेव करते रहिएगा। इवन अगर आप डिस्क्रिप्शन चेक करेंगे तो ऑलरेडी मैंने ये सारी चीज़ें वहाँ पे ऐड करके रखी हैं, बट फिर भी हम अलग से इसको प्रोवाइड कर रहे हैं ताकि आप को इधर उधर भटकना ना पड़े। एक और बैंकिंग की अगर प्लेलिस्ट मिल जाती है तो उसको भी हम शेयर कर देंगे। बैंकिंग टॉपिक नाम से अलग से मैंने एक प्लेलिस्ट बना रखी है। ठीक है, तो ये भी मिल गया बैंकिंग टॉपिक। अभी ये हालांकि ये थोड़ा सा पुराना वीडियो है बट आपके सिलेबस से है, पूरे सिलेबस के जो क्वेश्चंस हैं वो सारे यहाँ पे कवर होंगे। बैंकिंग या योजनाओं के जो क्वेश्चंस आते हैं वो आपको इस प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, तो आप इस प्लेलिस्ट को जरूर फॉलो कर लीजिए। ट्रिपल सी बैंकिंग टॉपिक नाम की प्लेलिस्ट है जिसका लिंक हमने अभी अभी जस्ट चैट सेक्शन में शेयर किया हुआ है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट हैं, अगर आप इसको अच्छे से देख लेते हैं, जितना भी टाइम आपके पास है उसको आप फॉलो कर लेंगे तो आराम से आप अपना एग्ज़ाम अच्छे से क्वालिफाई करेंगे। और उम्मीद है आप सभी प्रीवियस क्लासेस के वीडियोस भी देख रहे होंगे, उनको भी आप देखते रहिएगा। सभी रिवीजन क्लासेस मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये कुछ ई बुक्स हैं, इसको भी हमने बहुत मेहनत से बहुत अच्छी तरीके से डिज़ाइन किया हुआ है। इसमें जो क्वेश्चंस हमने दिए हैं वो ट्रिपल सी एग्जाम के पूछे गए जेन्युइन क्वेश्चंस मिलेंगे और इसी वजह से यहाँ से भी काफ़ी बेनिफिट मिलता है। Master practice set one and two, नंबर ऑफ क्वेश्चंस हमने बहुत ज़्यादा नहीं रखे हैं, बहुत ज़्यादा रखने का कोई मतलब नहीं होता है। मैंने अब 5000 क्वेश्चन पढ़ा यहाँ प्रोवाइड कर दिया और इसमें से आया क्या जीरो, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आपका टाइम बचाना है और आपको बेस्ट कंटेंट प्रोवाइड करना है। इसी वजह से हम यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस नहीं बढ़ा रहे हैं। बढ़ाने के लिए यहाँ पे हम 5000 6000 क्वेश्चन भी दे सकते हैं, क्योंकि जस्ट सेल करना है। हम चाहते हैं कि आपको कम पैसे में अच्छा नॉलेज मिले, अच्छा कंटेंट मिले। इसी वजह से हम चुने हुए सिलेक्टेड क्वेश्चंस रखते हैं अपनी ई बुक्स में, और इसी वजह से हर महीने कई कई हज़ार बच्चे इनका बेनिफिट उठाते हैं। तो ये सभी ई बुक्स आपको हमारी GyanXp डॉट कॉम वेबसाइट में मिल जाएंगी। अगर आप बेसिक लेवल से अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं कि एक टॉपिक सीखना चाहते हैं, तो आप सब हमारे GyanXp मोबाइल ऐप पे ट्रिपल सी या ओ लेवल के कोर्सेज ज्वाइन कीजिए, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। इवन आप एग्जाम के बाद भी आप हमारे वीडियोस को याद रखेंगे और हमारे साथ बने रहेंगे। मैंने अपना 100% दिया अपने कंटेंट के साथ में। हम चाहते हैं कि जो बच्चे हमारे साथ जुड़ते हैं उनके साथ किसी भी तरह की कोई चीटिंग ना हो, वो हमारे साथ जुड़े तो हमेशा जुड़े रहें। इसी वजह से हम अपना बेस्ट देके आप सभी के लिए अच्छी अच्छी क्लासेस लेके आते हैं। ऑल द बेस्ट, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, क्योंकि इसके जस्ट बाद हमारी एक आईओटी की क्लास है ओ लेवल में, तो थोड़ा सा थक गया हूँ, रेस्ट भी लेना है। 10 से 5 मिनट का ब्रेक होगा, फिर हमारी नेक्स्ट लाइव क्लास होगी। तो आप सभी को ऑल द बेस्ट, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, उसमें भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम लेके आएंगे। जब तक आपका एग्जाम नहीं होता है तब तक लगातार इस तरह से क्लासेस चलती रहेंगी। Thank you Ayush, thank you all, bye bye, good night, good night to all of you.